तो आज मैं बनाने जा रही हूं हरी मूंकी चिलके वाली मूंकी दाल के पकवडे तो इसको हरी मुंग की डाल भी बोलते हैं चिलके वाली मुंग की डाल भी बोलते हैं तो मुंग की डाल को मैंने पांचे गंटेक ले भिगो दिया था और इसको मैंने दोके भिगोया था जिस क्योंकि मैं चिलके उतारना नहीं चाहती थी चिलके के साथ ही बनाऊंगी मैं पकोड़े तो मैंने इसको धोके भिगोया था और फिर मैंने इसे अच्छे से फिर से धोल लिया एक बार चिलकों के साथ ही और अब मैं इसे मिक्सी के जार में डाल रही हूँ तो अब हम इसको पीसेंगे तो मैं इसमें डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च, अद्रक कसके और चार पांच काली मिर्च तो आप चाहें तो हरी मिर्च और डाल सकते हैं अगर आप लोग तीका खाते हैं यहाँ पर हमारी जो डाल है और पिस गई है तो तो डाल को थोड़ा जादा पतला ने पिस थोड़ा दरदर ़ामिर्च नाक में बदान को इसको खूब अच्छे से इसको हमें मिक्स करना है एर त 맞आ चुका है में चैंज हम देखतर तो चैक कपूड कर यह नहीं है पेज़ करके और गरम कर लेना है और उसके बाद पकोड़े डालेगा मीडियम फिलेम पे इंको बनाना है जिससे कि अंदर से कच्छे ला रहे हैं और यह खाने बहुत तेज़ की लगता है यहां पर बन संगे हैं हमारी पकोड़े और यहां बन रही है हमारी चाय उससाथ पकोड़े खाने का एक अलग ही मिज़ा हो और क्योंकि बारिश में तो नियोंद आते नमक दाला दाल जालनी के और चटनी थे हैना ठनिया, पुदीन, हरी मिर्च टमाटर बस नमक टाला है हम उसके अंजर है और ये चटनी वह हो ये च्टनी तयार हो में ज्रणाय च्टनी ने गरम गरम गरम गरम चाय फकोड़े利 चटनी के outras ये इसलता है और बारिश भी दिखाती हुआ अपने वी साथ दिया है मारा पकॉर्डर के मामले में तो सही है क्योंकि गर्मी बहुत पढ़ रही है और चिप-चिपी वाली गर्मी पढ़ रही है अब ट्रका पानी आ रहा है मैं तो देखिए आप लोग भी कितनी बारिश पढ़ रही है बहुत बारिश पढ़ रही है हमारे अधर दिल्ली में आप लोग देंगे कहा रहते हैं ला ऐसके हैं तो यह दौना समय से विंसusion सब्सक्राइब करते हैं दौनों बार जो किस नहीं हो एड मैं पोस्तंड सब्सक्राइब। एक एक कर existing लें और भांवय। अब ही रूख चाहो थो मिनिट बन जाएं कि आपको ही मिलेंगे दोनों क्या चाय ठंडी हो रही है यह इसके वुईलू की ठटनी रहते हैं एक को देरो उससे डख के रग दो एक को वीडियो बन रही है वीडियो सब दिखाई कि रहे है यह जब बन जाएंगे तो इसे और बन जाएंगे ले जा ले जा के खाएंगे वीडियों अब यह भी तो टलवाले एक बार यह होने वाले हैं दो में तुब्जा यह ले जा चल मैं देखें आरी ही बहले और इतनी गर्मी पड़ी है वैसे दो बारिश कड़ रही है ठीक है बाहर बारिश हो गी है लेकिन इतनी गर्मी है ना बहुत अजल में निया लेकिस्ट कर दोड़ा थिदया खाओ टोड़ी गडर्मी को कम यह कियो देखो मेरा वेट भी निकीए इन्हों न यह खा रहे हैं पकॉड़े बाड़ा बेटा वह भी तक आया नहीं है उसके मैंने रख दिया है तो तो फोड़ा थोड़ी देर से चलेगा उसके रख दिया है चलिए चाय पीते हैं हम भी थोड़ी देर बाद मिलते हैं आपसे तो आप लोग भी चाय पी लिजे हमारे साथ बारिश में बारिश का मुझा मुझा में बहुत अच्छा और पकोड़े खा लीजे चटनी के सारी हरी चाय हम पी चुके हैं और मैंने कर लिए से कपड़े चेंज क्योंकि मेरा सुब पूरा गीला हो चुका था पसीने में और अब मैं रिलाक्स होके बैठी हूं और जैसे कि आपने देखा होगा मेरे आधि में मतलत की हड़ी में सूजन आ जाती है इस तरीके से कुछ बताया तरह दौक्तर ने और जो मसल्स हैना वह होग चाती है इसमें प्राइन तो वेट उखाने के लिए मना कर है यह बिल्कुल और मतलत की हाथ की एक्सरसाइज वगरा बताईये और ज्यादा पर बदूभी प्रॉब्लम हुई थी क्योंकि मेरको ये प्रॉब्लम हुई है second time और पहले मेरको हुई थी 2019 में यही प्रॉब्लम हुई थी मेरको हम लोग भून के आये थे और आने के बाद मैंने बहुत सारे कपड़े दोए थे और गीले कपड़ों में वजन बहुत ज्यादा हो जाता है तो मैं मतलत की उठा के ड कि मिए डाँा ज्यादा कि वो मेरे लिए सहनी है था सहना बहुत मुश्किल था तो धिल्म मुझे ऐसा.. मैं झुछे में तो थी मिए पता नहीं चला और उसके बाद उसके बाद मैंने इंग्णोर कर दिया क्या चालो कोई नहीं हो जाता है.. कर आईय बार मैं ज़्यादा काम एक पतना काम शाग तर्जाओ लिए नियुक्ती ते पानीस एल्बो भी हो सकता है अधना मुझे हाथ में हम हमाई में मूव लगा रहे हूं पहिल्वान वगेरा हन चुआ हम फिर शागा पहुआ ठीडी निः प्रोंडे ही ना रूद भेन और ब्हएं कर में करता हूं अपने हाथ में उससे भी कोई फरक नी पड़ा फिर मैं गई डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने मेरा एक्सरेव अगएरा कराया एक्सरेव फिर जब यह पता लगा कि यह जो हमारी मेरी जो कोहनी है ना कोहनी की हड़ी है उसमें सुजन आई हुई है और मुझे कम से कम तो बारिम पर के पादा नी करनाओ और मुझे करनी है तो मेरे बहुत सारे काम भूब हो गई उससमे मेर ऑफ भाघ ठांड नियुक्त को मैरे पात अर्षा बाट लिवना करना बच्चे भी अपने काम में बढ़ाई में उड़ाई में उड़ाई में तो उनको भी टाइम से खाना वाना भी चाहिए बेशक्क हैल्प कर देते हैं वह मेरी पर फिर भी मुझे उठना ही पड़ता है थोड़ा बहुत काम तो और बहुत इसमें इतना पेन है पर्दाशिन ओड़ा आपको मेरे पेस से भी आइडिया लग रहा होगा कितना ज्यादा पेन है मेरे हाथ में कि मुव करने में मतलब ही लगा लिए कि मैं क्लेचर अपने बालों में क्लेचर भी नहीं लगा पा रही अच्छे से क्लेचर लगान जीवन में सुख और दूख तो आती ही रहते हैं नहीं जीवन में छुक और दुख बीज़ दूख सुख तो और दुख बस यह है कि जैसे सुख की स्वागत ह gold की हुआता है संक तक्लीफ की लाइफ का हिस्साइए legg रहे हैं लेकिन फिक है कोई बात ही चलता है हो जायेगा सही पिछले साल भी हो गया था मेरेको तो उस समय मेरा का दो तीन-चार महीने में बहुत परिशान रही थी मेरा इलाज चला था पर फिर डॉक्टर ने कहा कि इसमें तो ना तो कोई दवाईयां लगी दवाईयों से भी कोई फरक नी पड़ता टैनिस अलबो में और ये एक्सेसाइज वगेरा करो फीजियो थेरैपी भी करवाई थी मैंने, तो उन्होंने कहा था, धीरे धीरे ये जो हैं अपने आपी कम हो जाएगा, कई लोगों का regular रहता है और कई लोगों का जल्दी सही भी हो जाता है तो आप इसकी तरफ से ध्यान हटा लो बस ये है कि आप थोड़ा ये ध्यान रखो कि आपको कोई भारी काम नहीं करना कोई आपको मूवमेंट जादा नहीं करनी है अपने हाथ की बस ये ध्यान रखो फिर ये धीरे धीरे अपने आप ही सही हो जाएगा पता नहीं क्या हुआ है दूबारा से फिर्टे हो गया विरको हाथ में इतना जया क्योंकि अगर पूरे घर का ध्यान रखना है तो सबसे जादा मुझे अपना ध्यान भी रखना पड़ेगा तब ही मैं इन लोगों का भी ध्यान रखना हूंगी नहीं तो अगर मैं अपना ध्यान नहीं रखंगी तो इन लोगों का ध्यान कैसे रखंगी इसलिए कोई भी हाउस वाइफ है, कोई भी और अवरत है, सबसे पहले उनको अपना ध्यान रखना चाहिए, फिर वो सबका ध्यान रख सकती है, तो अपने आपको भी कभी इगनोर नी करना चाहिए, अपना ध्यान भी बहुत जरूरी होता है, हम लोग सोचते हैं, कि नहीं, अभी नहीं बाद में पहले हम लोगों को अपना ध्यान रखना है बाद में हम किसी और ध्यान रखना है क्योंकि हम एक और से ही पुरा घर चलता है और जहां पे और बिमार हो जाती है तो पुरा घर सफर करता है खाने तक की प्रॉब्लम सोजाती है बहुत सारी प्रॉब्लम सोजाती है तो अगर हमारा शरीर ठीक है तो हमारा घर बिलकुल परफेक्ट रहेगा और अगर हमारा शरीर खराब है तो फिर घर में सब सफर करेंगे तो इसलिए अपना ध्यान सब से पहले अपने शरीर का ध्या को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें नए हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्रिप्शन का कोई पैसा नहीं लगता सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है तो जब भी आप में वीडियो देखते हैं तो सब्सक्राइब कर दिया करो चैनल को ज सब लोग अपनी स्वास्ते का ध्यान रखें, स्वस्त रहें, मस्त रहें, खिल-खिलाती रहें, मुस्कुराती रहें और बारिश के मौशन में गरम-गरम पकोड़े खाते रहें बाए